C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा सात के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग दो।
Apni Zaban, सातवीं जमात के लिए Urdu की दरसी किताब।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग दो का तेरहवां सबक।
सबक नंबर तेरह, Subh ke Nazare. नज़्म निगार Saadat Nazeer. सफ़ा नंबर सतासी।
जागा है बूटा बूटा, चटका है गुंचा गुंचा, चमका है जर्रा जर्रा, रोशन है चप्पा चप्पा। गर्दों पे जगमगाहट, खेतों में लहलहाहट, चिड़ियों की चहचहाहट, कलियों की मुस्कुराहट।
सफ़ा नंबर अठासी।
शबनम के आईने का अक्से चमन दिखाना, पत्तों का शाद होना और तालियाँ बजाना। फूलों में दिलकशी है, कांटों में ताजगी है, हर दिल में एक खुशी है, हर सिमत रोशनी है। वादी पहाड़ सेहरा हर एक जगमगाया, दरिया को जोश आया, साहिल भी गुनगुनाया।
सफ़ा नंबर नवासी।
फितरत बहार पर है, दुनिया निखार पर है, हर शय है खूबसूरत, रंगीन हर नजर है। सच पूछिए तो मंजर कैसे हैं प्यारे प्यारे, देते हैं लुत्फ क्या क्या ये Subh ke Nazare.
मानी याद कीजिए। नज़ारा,
मंजर,
गुंचा,
कली,
गर्दों,
आसमान,
शाद,
खुश,
जोश,
उबाल वलवला,
फितरत,
कुदरत नेचर,
निखार।
खूबसूरती रौनक।
सोचिए और बताइए। सवाल एक।
बूटा बूटा जागने से क्या मुराद है?
सवाल दो।
चप्पा चप्पा क्यों रोशन है?
सवाल तीन।
गर्दों पे जगमगाहट का क्या मतलब है?
सवाल चार।
सुबह के वक्त हर शय खूबसूरत क्यों हो जाती है?
सवाल पाँच।
इस नज्म में सुबह का जो मंजर बयान किया गया है उसे अपने लफ्जों में लिखिए।
सफ़ा नंबर नब्बे।
मिसरों को मुकम्मल कीजिए। एक, चमका है, खाली जगह, रोशन है चप्पा चप्पा।
दो, चिड़ियों की चहचहाहट कलियों की खाली जगह।
तीन, पत्तों का खाली जगह होना और खाली जगह बजाना।
चार, हर दिल में एक खुशी है, हर सिमत खाली जगह है।
पाँच, दरिया को जोश आया, खाली जगह भी खाली जगह।
छह, हर शय है खूबसूरत, खाली जगह, हर नज़र है।
सात, देते हैं खाली जगह क्या क्या ये Subh ke Nazare. दिए हुए लफ्ज़ों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। जगमगाहट,
लहलहाहट,
चहचहाहट,
मुस्कुराहट,
अक्स,
ताजगी,
जोश,
निखार,
नज़र,
मंजर,
लुत्फ। वाहिद से जमा बनाइए।
जर्रा,
दुनिया,
शय,
मंजर।
वादी,
इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
जागा,
शाद,
रोशनी,
खुशी।
खूबसूरत।
सफ़ा नंबर इक्यानवे। दिए हुए मिसरों को तरतीब से लिखिए।
फितरत बहार पर है, दुनिया निखार पर है।
फूलों में दिलकशी है, कांटों में ताजगी है।
चमका है जर्रा जर्रा, रोशन है चप्पा चप्पा।
हर शय है खूबसूरत, रंगीन हर नज़र है।
हर दिल में एक खुशी है, हर सिमत रोशनी है।
जागा है बूटा बूटा, चटका है गुंचा गुंचा।
दरिया को जोश आया, साहिल भी गुनगुनाया।
शबनम के आईने का अक्से चमन दिखाना।
वादी पहाड़ सेहरा हर एक जगमगाया।
पत्तों का शाद होना और तालियाँ बजाना।
देते हैं लुत्फ क्या क्या ये Subh ke Nazare.
इमला दुरुस्त कीजिए। ज़ाल, रे तशदीद, अलिफ, ज़र्रा।
अलीफ काफ सीन अक्स।
तोए अलिफ, लाम ये अलिफ नून गुन्ना, तालियाँ।
तोय अलीफ जे गाफ इये ताजगी।
सीन हे रे अलिफ सहरा।
सीन, अलीफ, छोटी है, लाम, साहिल।
फे ते रे ते फितरत।
नून, जे, रे, नज़र।
लाम ते फे लुत्फ। अमली काम।
इस नज्म का मतलब अपने लफ्जों में लिखिए।
अपने लफ्जों में शाम के नज़ारे बयान कीजिए। सफ़ा नंबर बानवे। गौर करने की बात।
इस नज्म में शायर ने Subh ke Nazare का निहायत खूबसूरत और दिलकश अंदाज में नक्शा खींचा है। Subh ke Nazare के साथ कायनात के तमाम जानदार अपने अपने काम में मसरूफ़ हो जाते हैं। हम सब अपने काम सुबह ही से शुरू कर देते हैं, ख्वाह वो स्कूल जाना हो या रोज़मर्रा के कामकाज हों। सुबह होते ही ज़िंदगी की चहल पहल शुरू हो जाती है। हर जानदार अपने अपने काम में मसरूफ़ हो जाता है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग दो का तेरहवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक चौदह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.